नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम शशांक जैन है और मेरा चैनल देख रहे हैं Woodofa. आपको जैसे कि पता है, मैं Woodofa बहुत सारे वीडियोस होम टूर के, घर के, interiors के, टिप्स के और कंस्ट्रक्शन के बनाता रहता हूँ। आज मैं एक आया हूँ, मेरी एक साइट है M3M Gurgaon में। यहाँ पर एक मैं एक बेडरूम कवर करने वाला हूँ और मैं आपको दिखाऊंगा कि बिफोर, आफ्टर और थ्री डी के अंदर वो बेडरूम कैसा दिखता है। तो ओवरऑल फील कैसे हम इसको डिज़ाइन कर रहे हैं, हमने पहले पेपर पे क्या बनाया और आज ये कैसे बनने वाला है। तो आज और दिखाता हूं आपको एक master bedroom, super master bedroom, super walk in closet के साथ कैसा लगता है। आ जाओ। सो, जैसे कि आप देख रहे हो, we are now entering into the bedroom. ये पीछे एक दरवाज़ा है जो कि बंद हो जाएगा, अभी हमने टेम्प्रोरी खोला हुआ है। तो मैं लैंड करते ही बेडरूम के फॉयर एरिया में आता हूँ। इसको मैं बोलूँगा कि जैसे कि घर का एक फॉयर एरिया होता है, क्योंकि जब लार्ज स्पेसेस होती हैं, ग्रैंडुलर स्पेसेस होती हैं, लग्जरी होती है, तो उसकी लग्जरी भी उसके फॉयर से ही बनती है। तो ये बंद हो जाएगा पीछे से, ये दरवाज़ा हमेशा के लिए बंद है। यहाँ पर एक ब्रिक वर्क करा देंगे हम। अभी हमने टेम्प्रोरी सामान को लाने ले जाने के लिए इसको खोला हुआ है। और एंट्री करते ही आप जहाँ ये देख रहे हो एक फॉयर एरिया, एक स्टडी एरिया में आप एंटर करते हो। एंटर होते ही ये स्टडी एरिया है। यहाँ से अगर मैं इस तरफ जाऊंगा तो मेरा बेडरूम है, और यहाँ से अगर मैं इस तरफ जाऊंगा तो मेरा एक walk-in closet है। कि अगर आप अभी मैं स्क्रीन पे इसका एक लेआउट भी लगा के दिखाऊंगा जिससे कि आप समझ जाओ कि बेडरूम कहाँ पर है और walk-in closet कहाँ पर है। तो जैसे ही हम बेडरूम में एंटर करते हैं, ये एक अच्छा खासा लैविश बड़ा बेडरूम दिखता है। उसके साथ अपना एक बहुत बड़ा, बहुत बड़ा मास्टर बाथरूम दिखता है विद द बाथ टब। और आपको मजे की बात बताऊं क्या, तो ये जो ऊपर दिख रहा है ना, यहाँ पर ग्लास है, यहाँ पर कोई ब्रिक वर्क नहीं होने वाला है। इसका पर्पस पता है क्या है कि जब आप कमरे में बैठे हो तो आपको एक होटल स्वीट की फील आए, बटन दबाओ फ्रॉस्ट हो जाए, बटन दबाओ क्लियर हो जाए, and all the fantasies you can imagine what you can do inside this bedroom and the bathroom. तो ये आप बेडरूम में आते हो और यहाँ से इस, अ, बाथरूम का एक्सेस शुरू होता है। अभी मैं आपको दिखाऊंगा। तो अगर मैं थोड़ा टर्न करता हूँ, जैसे मैं बेडरूम में एंटर करता हूँ, ये थोड़ा वास्तु की वजह से हमने यहाँ पर, अ, एक बेड रखा है। जनरली बेड मैं यहाँ नहीं रखता, बट क्योंकि, अ, थोड़ा वास्तु की वजह से हमने इसको डिज़ाइन करना था, हमें एक, अ, लिमिटेशन स्पेस मिली थी, तो उसके मुताबिक हमने इसको वेल डिज़ाइन किया। ये मेरा बैक है, ये मेरा बेड का बैक है। मैंने बहुत खूबसूरत यहाँ पर वेवी एक डिज़ाइन बनाया है जो कि कंक्रीट से, पैनल से, बहुत सारी चीज़ों से बन सकता है। तो अभी हम कंटेम्पलेट कर रहे हैं मटेरियल्स को। यहाँ पर एक सिक्स बाई सिक्स का बहुत बड़ा सा एक अच्छा सुंदर सा बेड है विद अ ह्यूज ग्रैंडुलर, इसके पीछे का बेड हेडबोर्ड है। उसके साथ इस कोने में आपको एक काउच, एक स्टैचू रखने की जगह मिलती है। यहाँ पर हमने टीवी ना लगा के एक कंसोल लगाया है क्योंकि इसके पीछे ग्लास है। अभी आपको इस थ्री डी में विजुअलाइजेशन हो जाएगा। इसके कर्टेन्स ऑल हिडन है, अंदर पीओपी सीलिंग के अंदर हिडन है, तो आपको कोई कर्टन की रॉड, कोई कर्टन का चैनल नहीं दिखने वाला है। जो एक काम आप देख रहे हो अभी false ceiling का काम यहाँ पर होना है, तो यहाँ डक्टिंग, बाकी सारे एरियाज को हम डिजाइन कर रहे हैं। आओ मैं आपको दिखाता हूँ कि यहाँ पर walk-in closet के अंदर हमने क्या किया है।
तो ये walk-in closet है, ये स्टडी एरिया था, फॉयर एरिया था, तो कमरे के अंदर घुसे अगेन तो ये स्पेस को हमने एक बहुत बड़ा walk-in closet design किया है। और हर एक लेडी ऑफ द हाउस की इच्छा होती है कि शशांक मेरे घर में ना एक यार सुपर सुपर सुंदर वार्डरोब ज़रूर होनी चाहिए और मैं उस वार्डरोब में घुसूँ ना, मैं सब कुछ भूल जाऊं और मेरा सारा सामान सब कुछ आ जाए। हम तो हिंदुस्तानी हैं, we are all Indians, so we need lot of space. मैं पूरा घर भी अगर स्टोरेज बना दूँ ना तो आप आओगे, आपकी वाइफ आएगी, बोलेगी शशांक थोड़ी सी स्पेस और हो जाती तो मज़ा आ जाता। मैं बोलता हूँ मैम हाथ जुड़वा लो, इससे ज़्यादा स्पेस तो मैं नहीं बना सकता हूँ। तो ये भी काफ़ी बड़ी स्पेस है, अबाउट 20 फीट बाय 12 फीट, 20 फीट बाय 15 फीट की ये स्पेस है और इसको पूरा ही हमने एक L shape, U shape walk in closet, huge closet की तरह डिज़ाइन किया है। और यहाँ पर सेंटर में इसका अपना ना एक कंसोल भी है, तो उसके अंदर आप जूते रख सकते हो, पर्स रख सकते हो, घड़ी रख सकते हो। क्योंकि एक हाई एंड अपार्टमेंट है, एक हाई एंड घर के ऊपर हम काम कर रहे हैं, तो हमने इस वार्डरोब के पीछे टाइल्स भी लगाई हैं जिससे कि मॉइस्चर, सीलन, आपका टर्माइट और बाकी दूसरी प्रॉब्लम्स ना आए। तो अगर आपका बजट की कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आप अपने कमरे में, अपने walk-in closet में, अपने क्लोजेट के पीछे भी टाइल्स लगा सकते हो। इस तरीके से हमने इस पूरे घर को डिज़ाइन किया है। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए और आपको समझ में आया होगा कैसे हम एक घर को बिफोर आफ्टर थ्री डी में विजुलाइज करते हैं और डिज़ाइन करते हैं, काम कराते हैं। We are a complete design and build firm. अगर आपको अपना घर भी हमारे साथ डिज़ाइन और बिल्ड कराना है तो मेरे गिवन नंबर्स पे ज़रूर कांटेक्ट करें। I will be happy to help और मैं कोशिश करूंगा आपसे बात करने की, मैं ज़रूर कोशिश करूंगा आपके साथ मिलने की। तो आप अगर हमें चाहते हैं हम आपका घर बनाएं तो प्लीज़ कॉल अस एंड मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। इसी से मुझे प्यार मिलता है और एनर्जी मिलती है और भी ज़्यादा काम करने के लिए आपके लिए। Thank you so much.